नमस्कार, आप देख रहे Rajdhani Samachar. बात की जाए भोपाल की तो आपने एक जनता दल पार्टी का नाम सुना होगा, नीतीश कुमार की, जो बिहार में मुख्यमंत्री भी नीतीश कुमार, अब लगातार वो अपनी सक्रियता करते हुए मध्य प्रदेश में भी कहीं ना कहीं आगे बढ़ रही है। राजधानी भोपाल में महापौर प्रत्याशी चुना गया मंजू यादव जी। मंजू यादव जी हमारे साथ हैं, लगातार महिलाओं की सेवा के रूप में काम कर रही थी भोपाल में कई वर्षों से। मंजू यादव जी, आपको पार्टी ने इतनी बड़ी जिम्मेदारी दी है, जनता दल पार्टी से उतारा है, क्या कहेंगी आप महापौर और कैसे भूमिका बनेगी?
देखिए सर, सबसे पहले तो मेरे भोपाल के नगरवासियों, मैं मंजू यादव, महापौर प्रत्याशी जनता दल यूनाइटेड से, आप सभी को मेरा राम राम। सभी जानते हैं कि आगामी 6 जुलाई को महापौर के चुनाव हमारे यहाँ भोपाल में होने वाले हैं और आम जनता ये चाहती है कि हम इस बार भी ऐसा प्रत्याशी उतारें या लेकर आएँ जो हमारी समस्या को सुने, ना कि बीजेपी की तरह, मोदी जी की तरह अपने मन की बातें सुनाए। मन की बातें सुना तो हर कोई देता है, लेकिन क्या आम जनता की मन की बातें कोई समझता है? पब्लिक को क्या चाहिए, जनता को क्या चाहिए? मैं भी एक आम इंसान हूँ और जहाँ तक हमने ये देखा कि हम जिस प्रत्याशी को हम चुनते उसी से मिलने के लिए हमें लोगों की ज़रिया ढूंढना पड़ता है। प्रत्याशी इसलिए नहीं चुनता इंसान कि हमारी मन की बातों के लिए हम किसी और को ज़रिया बनाएं। इसी सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मैं आम जनता के बीच महापौर प्रत्याशी मंजू यादव सिर्फ अपनी खुद की समस्याओं के कारण आज महापौर प्रत्याशी के लिए दावेदारी कर रही हूँ, ताकि मेरी आम जनता को मुझसे मिलने के लिए, अपनी मन की बातें करने के लिए किसी और की आवश्यकता ना पड़े।
क्या है रहेगी क्षेत्र में, क्या दौरा शुरू हो गया, प्रचार प्रसार शुरू हो गया आपका, कहाँ कहाँ जाना शुरू होगा?
अभी तक हमें लोगों का जो समर्थन मिला है उससे हमें एक ही चीज़ समझ में आई है कि अब पब्लिक ये चाहती है कि महापौर प्रत्याशी हो या पार्षद प्रत्याशी हो, वो हमारे बीच का बंदा हो, ताकि हम उससे अपनी बातें कह सकें, हमारी समस्याएं बता सकें और वो हमें समझ सके।
कितने वार्डों में आपने प्रत्याशी उतारे हैं आ, आपकी पार्टी ने?
हमारी पार्टी ने अभी भोपाल के अंदर तीन प्रत्याशी उतारे हैं। वार्ड अड़सठ से ललिता यादव, जो कहीं ना कहीं 20 साल से बीजेपी के लिए कार्यरत थी, और जब आज उनका समय आया तो उन्होंने उसको, उनके काम को महत्व ना दे के किसी आम जनता को महत्व दिया हुआ है। कहीं ना कहीं वो इस समस्या से बहुत ज़्यादा जूझ रही थी। उन्होंने हमारे, हमारी जनता दल ज्वाइन ज्वाइन की है और उसमें वो सिक्सटी एट से भागीदारी कर रही है।
और और कौन सी बात?
और हमारा वार्ड सिक्सटी फिफ्टी सिक्स से हमारी आशा करण जी, वो भी कहीं ना कहीं जो आज हमारी सत्ता है यहाँ पर, उससे लेके बहुत ज़्यादा परेशान है। समथिंग बीस सालों से जूझ रही हैं, उनके मकान पर, प्लाट पर दबंगियों ने कब्जा करके रखा हुआ है। तो वो खुद भी अपनी समस्याओं से जूझने के लिए, ताकि और हमारी आम जनता इस तरीके की समस्याओं से न जूझ पाए और मैं उनके जैसे आम इंसान उनके लिए खड़े हों, इसलिए वो फिफ्टी सिक्स से फाइट कर रही हैं। प्लस मैं स्वयं भी वार्ड सिक्सटी सेवन से फाइट कर रही हूँ पार्षद के लिए, प्लस महापौर के लिए भोपाल से। मैं आप सभी लोगों से अनुरोध करती हूँ कि मैं आपके ही बीच की और आपकी ही समस्या को लेकर आई हुई हूँ, तो कृपया आप आने वाली छः तारीख को अपने बीच के किसी बंदे को महापौर प्रत्याशी प्लस पार्षद प्रत्याशी चुने, जो आपकी समस्या। सबसे पहले पार्षद प्रत्याशियों के लिए मैं ये कहना चाहूँगी आम जनता से कि आप प्रत्याशी ऐसा ढूंढें जो बात करने में सक्षम है कि नहीं है, वो अधिकारियों से बात कर सकता है कि नहीं कर सकता है, आपकी समस्याएँ लोगों तक पहुँचा सकता है या आपके हक के लिए सत्ता से लड़ सकता है कि नहीं लड़ सकता है। हमारा आम जनता से अनुरोध है, आपका चाहे वो पार्षद हो या महापौर प्रत्याशी हो, एक ऐसे बंदे को चुने जो आपकी समस्याओं को सुने, समझे और उस पर खरा उतरे।
क्या कैसे साधारण सैंपल चल रहा है आपका? साधारण महिला है आप, कोई काफिला भी नहीं है आपका, बस सैंपल सी रहती हैं, तो ऐसे कैसे पार्टी चलेगी? यही रहेगी आगे चलने की?
देखिए सर, मैं यहाँ जानती हूँ कि पार्टी नहीं चलती है, इंसान चलता है। इंसान की छवि चलती है, उसके कर्म चलते हैं। पैदा हर इंसान नॉर्मल होता है।
यहाँ भाजपा कांग्रेस के पास तो बड़ी बड़ी गाड़ियाँ हैं, काफिला चल रहा है, और आप एक अकेली और ज़्यादा कार्यकर्ता भी नहीं हो और ज़्यादा आपके पास धन दौलत भी नहीं है, तो कैसे उनका मुकाबला होगा?
देखिए सर, मैं आम जनता हूँ और आम जनता की समस्याओं को लेकर आई हूँ और मुझे पूरा भरोसा है कि जनता काफिले, देखिए क्या होता है, जैसे रोड, लाइट, पानी, मूलभूत समस्याओं को बीजेपी लेकर मार्केट में आई है, तो ये तो सालों से वंशागत चल रहा है, पीढ़ी दर पीढ़ी चल रही है बीजेपी कांग्रेस। किया क्या है, कभी उन्होंने अपने बंगले से बाहर निकल के कांग्रेस के प्रत्याशी रहे हों या बीजेपी के प्रत्याशी रहे, उन्होंने निकल के ये देखा कि आम जनता जीती कैसे। रोड, लाइट, पानी जिस क्षेत्र में आप रह रहे हैं, अगर मैं गोविंदपुरा का उदाहरण ले लूँ तो सालों से बीजेपी की सत्ता है। गोविंदपुरा क्षेत्र में आप आनंद नगर चले जाइए, पठार चले जाइए, यहाँ पे क्या हालात हैं, रोड नहीं है, जहाँ पे वो रह रहे हैं वहाँ तो चमाचम स्ट्रीट लाइट भी है, रोड भी है, नाइट लाइट भी है, पानी भी है, लेकिन झुग्गी झोपड़ी जो स्लम एरिया जहाँ से आप जनता आपको खड़ा करती है, उनको क्या सुविधाएं मिली हैं आज तक? कोई सुविधाएं नहीं मिली। कभी हमारे बीच में घूमते हैं आके, चुनाव जीतने के बाद अपने अपने घरों में बैठ जाते हैं, लेकिन हम पूरे आज 20 साल हो गए हमें जब मुझे जनसेवा करते हुए, और जहाँ तक मैं स्लम एरियो में गई हूँ, अभी आप जाके देख लीजिए, कल घुटने घुटनों तक पानी भरा हुआ है। तो महापौर जी कभी अपनी गाड़ियाँ लेकर आई हैं, इनोवा या क्रिस्टा अपनी गाड़ियाँ लेके कभी बाढ़ में घूमी है?
मैंने देखा है।
नहीं घूमी है। हम पूरे वार्डों में घूमे और मुझे उम्मीद है कि जनता का मुझे पूरा समर्थन मिलेगा, क्योंकि आज की जनता जागरूक हो चुकी है और ब्रांड के पीछे या घोड़ों गाड़ियों के पीछे नहीं चलती। मेरा ये मानना है कि जो पार्षद दस साल बाद पार्षद रहने के बाद अगर फिर पार्षद की दावेदारी कर रहा है तो वो स्कॉर्पियो से फॉर्चूनर की तरफ भाग रहा है, ना कि आम जनता की जरूरतों के लिए भाग रहा है। हम आम जनता के लोग हैं, आम जनता के बीच आए हुए हैं और वादा है हमारा महापौर बनने के बाद हम आम जनता के पास खुद जाएंगे, आम जनता को हमारे पास अपनी समस्याओं के लिए आना नहीं पड़ेगा, यही उम्मीद है।
तो भोपाल में राजधानी में इस बार तीर चलेगा क्या?
इस बार तो हमारे कान्हा का तीर आया है खाटू श्याम से, और सही निशाने पर बैठेगा, सही जगह जाएगा और हर इंसान की समस्याओं को सॉल्व करने के लिए वो अधिकारी हो, सत्ता में हो, किसी भी पद पे बैठे उस अधिकारियों के लिए वो हमारा तीर सीधा आक्रमण करेगा उनके लिए। यही हमारा उद्देश्य है।
तो जनता दल यूनाइटेड की जो महापौर की प्रत्याशी मंजू यादव हमारे साथ थी, लगातार उनके अंदर ये ऊर्जा है, वो अपनी ऊर्जा के साथ वो उतरी। अब जनता कितना समर्थन करती है उनके क्षेत्र में भी जाएंगे और जो जिन वार्डों में प्रत्याशी उतारे उन प्रत्याशियों से भी हम उनसे जानकारी लेंगे कहाँ कहाँ तैयारी। Rajdhani Samachar ये विश्वकर्मा की report, भोपाल।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.